हमने पिछले वीडियो में देखा था कि यहाँ पे एक लड़की आई थी और लड़की जैसे मैनकेट को देखती है उसकी तरफ अटैक करने के लिए बढ़ जाती है, पर बीच में यहाँ पे मंकी किंग आ जाता है और उसकी तरफ अटैक करने के लिए बढ़ जाता है और दोनों एक दूसरे पे अटैक करने वाले थे, पर उतने में जो यहाँ पे लड़की होती है वो यहाँ पे मंकी किंग पे अटैक कर देती है और जैसे ही पीछे की तरफ देखती है तो उसको पता चलता है कि इसका यहाँ पे एक क्लोन था और मंकी किंग कहता है कि तुम यहाँ पे बहुत ज़्यादा लेट हो चुकी हो और उसको यहाँ पे एक तगड़ा पंच मारता है जिससे यहाँ पे जो लड़की है वो काफ़ी दूर जाके गिरती है। और फिर मंकी किंग अपनी पावर को रिलीज करते हुए कहता है कि तुम तो यहाँ पे काफ़ी पावरफुल है कि तुमने यहाँ पे मेरे पंच को सीधा फेस पे ले लिया है और काफ़ी ज़्यादा हंस रहा होता है। पर उतने में यहाँ पे जो लड़की होती है वो मंकी किंग को यहाँ पे फेस पे एक तगड़ा पंच मारती है और उसको यहाँ पे बहुत ज़्यादा स्लाइस लगा देती है, जिससे यहाँ पे मंकी किंग की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है और अपने मन में सोचने लगता है कि और अपने मन में सोचने लगता है कि लड़की की स्पीड तो काफ़ी ज़्यादा इनक्रेडिबल है और धड़ाम करके गिर जाता है। और यहाँ पे फिर मंकी किंग खड़ा हो जाता है और उस लड़की को भी काफ़ी ज़्यादा चोटें आई होती है और यहाँ पे मैन कैरेक्टर भी कहता है लड़की काफ़ी ज़्यादा, और अगर ये दोनों ऐसे ही फाइट करते रहे तो यहाँ पे जो मंकी किंग है वो यहाँ पे हार जाएगा और कहता है कि नहीं मुझे यहाँ पे शांत होना चाहिए, अभी मुझे यहाँ पे कार्ड को यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है। और फिर मंकी किंग के पास जाते हुए कहता है कि मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ, पर मंकी किंग उसको मना कर देता है और कहता है लड़की काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और मैं आराम से इसको यहाँ पे हैंडल कर पाऊंगा और वैसे भी जो यहाँ पे मेरी दाव की पावर है वो यहाँ पे एक्टिवेट हो गई है। और वो सुनते मैन कैरेक्टर शॉक्ड हो जाता है और फिर कहने लगता है उसका मतलब तूने यहाँ पे पूरे दाव को एक झटके में सीख लिया और क्या तुमने यहाँ पे सच में उसको यहाँ पे मास्टर कर दिया। तो वो सुन के मंकी किंग होता है वो कहता है कि हाँ मास्टर, पर यहाँ पे मैन कैट को बिलीव नहीं हो रहा होता है और वो मानने से मना कर रहा होता है। पर मंकी किंग होता है वो कहता है कि मास्टर ये बात सच है, अब मैं यहाँ पे मास्टर की लेवल तक पहुँच सकता हूँ और मुझे यहाँ पे उसमें कोई भी परेशानी नहीं आएगी। और फिर अपनी जो दाव की पावर है उसको रिलीज करने लगता है और कहता है कि मास्टर देखिए मुझे, मैं कैसे इस पावर का यूज़ करता हूँ। और यहाँ पे जैसे मंकी किंग अपनी पावर को रिलीज करता है उसका यहाँ पे ऑरा दो गुना हो जाता है और वो देख के यहाँ पे जो लड़की होती है वो एकदम शॉक्ड हो जाती है और कहती है ये ऑरा तो यहाँ पे दाव का है। और यहाँ पे जो मंकी किंग है अपनी यहाँ पे कोई फॉर्मेशन क्रिएट कर जिससे आसपास की जितनी भी एनर्जी है वो एक जगह इकट्ठा होना स्टार्ट हो जाती है और यहाँ पे मंकी और मंकी किंग के चारों तरफ यहाँ पे बहुत ज्यादा एनर्जी दिखाई देती है और वही एनर्जी का यूज करके एक गोल्डन बॉल बना लेता है और मैन कैरेक्टर वो देख के पूरा चौंक जाता है और अपने मन में कहते हैं तो सच में यहाँ पे ग्रेट दाव की पावर है। और मंकी किंग काफी ज्यादा टशन में खड़ा होता है और कहता है कि अब तुम्हारी बारी आ चुकी है, मैं तुमको यहाँ पे फिनिश कर दूंगा। और यहाँ पे जो लड़की होती है अपने मन में सोचती है कि मुझे यहाँ पे कुछ अलग लग रहा है और फिर अपनी भी वो पावर रिलीज करना स्टार्ट कर देती है। पर उतने में यहाँ पे मंकी किंग उसकी तरफ अटैक कर रहा होता है और वो लड़की होती है अपने मन में सोचने लगती है कि ऐसा ही चलता रहा तो मैं यहाँ पे मारी जाऊंगी। और फिर वो भी अपनी पावर का यूज़ करने लगती है जिससे चारों तरफ यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल स्वॉर्ड आ जाती है और उसकी तरफ बढ़ने लगती है। और यहाँ पे मैनकेट अपने मन में सोचता है कि ये कोई ऑर्डिनरी पावर नहीं है, इसके पास भी काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ट्रेजर है।
और यहाँ पे वो देख के मंकी किंग को भी पता चल जाता है कि लड़की यहाँ पे कोई भी ऑर्डिनरी लड़की नहीं है, इतने ज़्यादा पावरफुल ट्रेजर कहाँ से आए, सारे के सारे लेजेंडरी लेवल के आर्टिफैक्ट है। और उससे कहने लगता है कि लड़की तुम्हारे यहाँ पे बैकग्राउंड क्या है, तुम्हारे पास इतने लेजेंडरी अटैक कहाँ से आए। और फिर कहता है इससे यहाँ पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, यहाँ पे जो मेरी मास्टर की पावर है उससे यहाँ पे कोई भी वेपन नहीं टिक पाएगा और मैं तुमको यहाँ पे ख़त्म कर दूंगा। और फिर अचानक से रुक जाता है और उसको यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा चोटें आने लगती है और फिर अपने आप ही अनकॉन्शियस हो जाता है। और यहाँ पे जितना भी कंट्रोल था ग्रेट दाव का वो एक ही झटके में ख़त्म हो जाता है और यहाँ पे ज़मीन पे धड़ाम करके गिर जाता है। और मैनकेट उसके पास आते हुए कहता है कि मंकी तुम यहाँ पे ठीक हो ना, पर यहाँ पे मंकी रिप्लाई करते हुए कहता है कि मास्टर मैं यहाँ पे ठीक हूँ, पर टेम्पररी यहाँ पे मेरी बॉडी को मूव नहीं कर सकता क्योंकि यहाँ पे जो दाव की पावर थी वो बहुत ज़्यादा थी, इसलिए मैं यहाँ पे कंट्रोल नहीं कर पाए। और यहाँ पे मैनकेट कहता है कि हाँ कोई बात नहीं, तुमको यहाँ पे पहले प्रैक्टिस कर देनी चाहिए, तुम ऐसे इतने बड़े मूव को यूज़ नहीं कर सकते। और यहाँ पे मैनकेट थोड़ा खुश था कि यहाँ पे मंकी किंग बच गया, पर यहाँ पे लड़की को गुस्सा और जो लड़की गुस्सा करते हुए कहती कि ऐसा लग रहा है कि जो तुम्हारा फ्रेंड है वो डीमन किंग के साथ मिला हुआ है, इसलिए इतनी ज़्यादा उसके पास पावर है। और वो देख के मैनकेट की पूरी फट जाती है, पर वो लड़की उसको घूर रही होती है और कहती कि मुझे इसके बारे में एक्सप्लेनेशन चाहिए। और यहाँ और यहाँ पे मैनकेट की हालत काफ़ी ज़्यादा बुरी हो चुकी होती है और वो कहता है कि रुक जाओ, तुमको यहाँ पे गलत फैमिली हो चुकी है, ये मेरा जो फ्रेंड है वो डीमन किंग के साथ नहीं मिला हुआ, प्लीज़ यहाँ पे मेरी बात सुनो। पर उतने में यहाँ पे जो मंकी होता है वो कहता है कि मास्टर इसके पीछे यहाँ पे टाइम वेस्ट क्यों कर रहे हो। पर उतने में मैनकेट उसको मुंह पे मार देता है और कहता है तुम यहाँ पे चुप हो जाओ, तुम पूरा दिन यहाँ पे फाइट करने के और मारने के बारे में सोचते, तुम्हारा दिमाग सच में काम नहीं करता। और अपने मन में सोचने लगता है कि यहाँ पे जो कार्ड है उसको एक्टिवेट होने में दस मिनट का टाइम लगता है और अगर मैंने यहाँ पे एक्टिवेट कर दिया तो यहाँ पे जो मेरा कार्ड है वो डिसअपियर हो जाएगा, मुझे यहाँ पे दूसरी टिक का यहाँ पे यूज़ करके यहाँ से निकलना पड़ेगा। और फिर मैनकेट उसकी तरफ बढ़ने लगता है और कहता है कि हम दोनों का गोल यहाँ पे एक ही है, हमको यहाँ पे डॉटर किंगडम में जाना है और बाकी लोगों को यहाँ पे बचाना है। पर वो लड़की होती है वो कहती है कि हाँ पर तुम्हारे पास यहाँ पे कोई एविडेंस है कि तुम उन लोगों के साथ नहीं मिले हुए। और यहाँ पे मैनकेट कहता है कि नहीं मेरे पास तो यहाँ पे कोई एविडेंस नहीं है, पर मैं यहाँ पे एक नोबल बंदा हूँ और नोबल बंदा कभी भी यहाँ पे झूठ बातें नहीं बोलता क्योंकि उसकी यहाँ पे एक फेस वैल्यू होती है और वो हमेशा ही अपनी बातों को सच बोलता है और काफ़ी ज़्यादा बकवास सुनाने लगता है और कहता है कि मैं यहाँ पे इनोसेंट हूँ और इनोसेंट बंदे यहाँ पे ऐसा कैसे कर सकते और यहाँ पे कोई बंदा कैसे डीमन किंग के साथ मिला हुआ होता है। और मुझे नहीं पता लड़की यहाँ पे थोड़ी बेवकूफ़ है, पर वो यहाँ पे मैनकेट की बातों पे एग्री कर देती है और कहती है कि चलो ठीक है तुम्हारे पास यहाँ पे कोई भी एविडेंस नहीं है इसलिए तुम यहाँ पे मेरे से दूर रहना, पर तुम यहाँ पे मुझे फॉलो कर सकते हो। और यहाँ पे मैनकेट कहता है कि हाँ ठीक है और कहता है कि चलो हम दोनों यहाँ पे साथ में मिलकर यहाँ पे सिटी की तरफ बढ़ जाते हैं और अगर यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम आई तो हम यहाँ पे हैंडल कर लेंगे। तो जो लड़की होती है वो कहती है कि हाँ तुम्हारा आइडिया तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, अरे सच में लड़की थोड़ी पागल है। और कहते कि चलो टाइम यहाँ वेस्ट नहीं करते। और लड़की होती है वो कहती है कि चलो हम यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं करते, फटाफट यहाँ पे मेरा पीछा करो। और मैनकेट अपने मन में सोचता है कि मैंने सक्सेसफुली उसका यहाँ पे दिमाग डाइवर्ट कर दिया और फिर वो लड़की जाते हुए कहती है कि तुम यहाँ पे मेरे से डिस्टेंस बनाए रखना क्योंकि मैं अभी भी तुम पे भरोसा नहीं करती। पर उतने में मैनकेट लड़की के पास आ जाता है और कहता है कि तुमको इतना कोल्ड हार्टेड बनने की ज़रूरत नहीं है और वैसे भी हम यहाँ पे फ्रेंड बन चुके हैं। और बेसिकली कहूँ तो मैन कैरेक्टर काफ़ी ज़्यादा फ्लैंक हो रहा होता है, पर उतने में वो लड़की को गुस्सा आ जाता है और अपनी स्वॉर्ड का यूज़ करके एक यहाँ पे अटैक कर देती है। और ये अटैक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था और जिससे मैनकेट की पूरी फट जाती है और उससे काफ़ी ज़्यादा दूर चला जाता है। और फिर मैनकेट चार फुट की दूरी बना के उसके पीछे जा रहा होता है। और मंकी किंग होता है वो कहता है कि इसके पास कितने ज़्यादा डिवाइन आर्टिफैक्ट पड़े और मुझे लगता है कि ये लड़की यहाँ पे शॉर्ट डीमन की डॉटर हो सकती है। और फिर यहाँ पे मंकी किंग कहता है कि यहाँ पे जो शॉर्ट डीमन था वो यहाँ पे हेड मास्टर था और वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था और कहने लगता है कि उसके पास यहाँ पे बहुत ज़्यादा शॉर्ट थी जो यहाँ पे लेजेंडरी लेवल के यहाँ पे आर्टिफैक्ट थी और इसका यूज़ करके यहाँ पे हेवन को भी हिलाया जा सकता है। और उसने यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोगों के साथ फाइट की थी और पूरे के पूरे ग्रुप को एक ही झटके में ख़त्म कर दिया था। और वो यहाँ पे हेवनली प्लेस का मार्शल आर्ट रैंकिंग है, इसका नाम सिंजा है और मुझे ऐसा लगता है कि ये लड़की भी उसकी यहाँ पे डॉटर हो सकती है। और फिर मैनकेटर सोचने लगता है और कहता है कि हाँ अगर मैं यहाँ पे बात को ध्यान से देखूँ तो ऐसा पता चलता है कि ये लड़की यहाँ पे स्वॉर्ड डीमन किंग की डॉटर हो सकती है। और यहाँ पे फिर मंकी किंग होता है वो कहता है कि हाँ तुम यहाँ पे समझ गए ना। और मैनकेट अपने मन में सोचने लगता है कि मुझे कुछ भी करके सारी इन्फॉर्मेशन निकालनी पड़ेगी। और फिर कहता है कि कैसा रहेगा हम दोनों यहाँ पे साथ में मिलके यहाँ पे फाइट करते हो, कोई अच्छा सा प्लान बनाते जिससे यहाँ पे हमको कोई भी परेशानी नहीं होगी। और यहाँ पे जो लड़की होती है वो कहती है क्या तुम यहाँ पे साथ मिलके यहाँ पे फाइट करना चाहते हो। और वो देख के मैनकेट थोड़ा चौंक जाता है और कहता है इससे हमारी जो सेफ्टी वो बनी नहीं रहेगी। यहाँ पे मंकी किंग भी हमारे साथ ज्वाइन कर सकता है और मंकी किंग भी हमारे साथ ज्वाइन कर सकता है। पर जो लड़की होती है मुंह पे बना कर देती है और कहती है कि उसकी यहाँ पे कोई भी ज़रूरत नहीं है, मैं आराम से अपनी फाइट को यहाँ पे जीत सकती हूँ। और वो सुनने के बाद मैनकेट को भी पता नहीं चलता कि वो यहाँ पे क्या बोले। पर उतने में यहाँ पे मंकी किंग गुस्सा हो जाता है और कहता है कि तुम हमेशा से बहुत ज़्यादा हाई एक्टिंग कर रही हो, भले तुम्हारी ये ज़्यादा छोटी पर तुम बहुत ज़्यादा एरोगेंट हो। और यहाँ पे उसको काफ़ी ज़्यादा बोल रहा होता है और कहता है कि मैं यहाँ पे ग्रेट डीमन किंग हूँ। पर यहाँ पे मैनकेट उसका मुंह बंद कर देता है और कहता है बातें करना बंद करो, अगर उसको पता चला तो तुमको नहीं छोड़ेगी। पर यहाँ पे जो लड़की होती है वो कहती है मैं यहाँ पे पक्का जीतूंगी और अगर मैं यहाँ पे हार गई और मैं मारी गई तो तुम यहाँ से चले जाना, तुमको यहाँ पे मेरी मदद करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। और वो देख के मैन कैरेक्टर थोड़ा इमोशनल हो जाता है और उसके पीछे पीछे जाने लगता है। यहाँ पे कुछ तो गड़बड़ है, मुझे यहाँ पे कुछ भी करके उसकी मदद करनी पड़ेगी क्योंकि वो यहाँ पे मेरा मिशन है। और मैन कैरेक्टर फाइनली the daughter kingdom में पहुंच जाता है और यहाँ पे वो लोग एक डोर के सामने खड़े होते हैं और मैन कैरेक्टर अपने मन में सोचने लगता है कि इस डोर के पीछे क्या है, इसके पीछे क्या कोई एनिमी होगा जो हमारे पर डायरेक्ट अटैक कर देगा। पर जो लड़की होती है, पर उतने में जो लड़की होती है वो कहती है कि तुमको यहाँ पे डरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, तुम यहाँ पे मेरे पीछे रहोगे तो तुम यहाँ पे सेफ रहोगे। और जैसे ही वो लड़की यहाँ पे दरवाज़ा खोलती है उसके पीछे एक बहुत बड़ा मॉन्स्टर खड़ा होता है और वो कहते हैं कि यहाँ पे और एक इडियट का ग्रुप आ चुका है और चलो मैं उसको यहाँ पे ख़त्म कर दूंगा। और मैनकेट अपने मन में सोचने लगता है तो यहाँ पे डीमन लेवल का एक मॉन्स्टर है पहले कहा था हमको यहाँ पे प्लान बना के आना चाहिए। और यहाँ पे मंकी किंग की तो पूरी फट जाती है और कहती है बग कहाँ से आया सच में, मैं उसको यहाँ पे ख़त्म करना चाहता हूँ। पर उतने में जो लड़की होती है आगे की तरफ बढ़ जाती है और मैनकाइंड चिल्लाने लगता है और कहता है कि तुमको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, हमने अभी तक प्लानिंग भी नहीं की और ये बंदा डीमन किंग लेवल का बग है। और तभी वो लड़की उसकी तरफ बढ़ जाती है, जो बग होता है उसकी तरफ अटैक कर देता है, पर वो लड़की सारे उसके अटैक को डॉज कर देती है और वो बग भी चिल्ला रहा होता है और कहता है कि और एक ह्यूमन यहाँ पे मरने के लिए आ गया, मैं उसको यहाँ पे डस्ट में कन्वर्ट कर दूंगा। पर उतने में जैसे वो लड़की अटैक करती है उसकी पूरी बॉडी में यहाँ पे छेद हो जाते हैं और एक ही झटके में ख़त्म कर देती है। और वो देख के मैनक्रिएटर भी सोचने लगता है कि लड़की तो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है और इसने एक ही स्ट्राइक में पूरे बग को ख़त्म कर दिया। पर तभी यहाँ पे कोई बंदा ताली बजा रहा होता है और कहता है मेरा सबसे क्यूट पेट को तुमने यहाँ पे ख़त्म कर दिए, ये तो इतनी अच्छी बात भी नहीं है, अब मैं तुम्हारा ब्लड का यूज़ करके और एक बग बनाऊंगा। और जो डीमन होता है वो कहता है तुम सच में यहाँ पे शॉर्ट डीमन की ब्लड लाइन से बिलोंग करती हो। पर तभी जो लड़की होती है वो कहती है मेरे पापा यहाँ पे कहाँ पे। पर जो डीमन होता है वो कहता है मुझे नहीं पता तुम्हारे पापा कहाँ पे, पर उनका ब्लड यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा अच्छा था, उसका यहाँ पे मैंने यूज़ करके काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बन चुका हूँ। और उसकी तरफ अटैक प्रिपेयर कर देता है और वो देख के यहाँ पे तीनों लोग पूरे शॉक्ड हो जाते हैं और कहते हैं तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। और यार जो हमारा चैप्टर वो भी यहीं पे ख़त्म होता है। अब आगे देखेंगे यहाँ पे मैनकाइंड लड़की को कैसे बचाएगा।